Hi friends, you are most welcome on our channel Anand English Literature. Again I am present to take a new topic, language family. It is very very important and interesting as well as knowledgeable for all students. Friends, आज हम लोग बात करेंगे language family के बारे में। ये language family क्या होता है? देखिए, ये वर्ल्ड में जितने सारे language है, जितनी सारे लगभग हज़ारों में की संख्या में language है, वो हर language का कोई ना कोई एक रूट है, कोई ना कोई एक जड़ है जहाँ से language निकला है। जैसे हिंदी हो, संस्कृत हो, पंजाबी हो, बंगाली हो, तमिल हो। हमारे इंडिया की बात करें तो इंटरनेशनल language में जैसे अदर कंट्री का है, English हो, फ्रेंच हो, लैटिन हो, या कोई भी language हो, उस सब language का पास्ट से उसका कोई ना कोई कनेक्शन है। सब language किसी ना किसी एक language से, एक रूट से वो निकला हुआ है। तो बात करेंगे आज हम लोग English language का रूट कहाँ से जुड़ा हुआ है, वो कहाँ से स्टार्ट हुआ है। हम्म, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है ये वीडियो, चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, a language family is a set of languages deriving from a common ancestor और पेरेंट। कह, कहता है language family एक सेट ऑफ languages है, एक बहुत एक, एक language भाषाओं का एक समूह है जो कहीं ना कहीं एक कॉमन इसका पेरेंट है, कोई एक ही कोई एक पेरेंट है जहाँ से मैं कहने का मतलब कोई ना कोई जो इसका गुण है language का वो पीछे से जुड़ा हुआ है, बाद में आकर के सब अलग हुआ है, लेकिन पीछे बैक जाकर देखे तो कहने के ये सब जुड़ा हुआ है। हाँ। तो वर्ल्ड में कितनी language family है, तो there are about one hundred, one hundred forty eight language families in the world. लगभग 148 language families पूरे वर्ल्ड में है, 148, लगभग 148 पूरे वर्ल्ड में language family है, जिसमें से बात करेंगे कुछ जो मेजर language family है उसके, जैसे यहाँ बात करेंगे language family.
एक तो मैं बताया कि पूरे वर्ल्ड में 148 है, जिसमें से कुछ मेजर है, जैसे सीनो टाइबेटन, सीनो टाइबेटन एक language family है। इस language family के अंदर में बहुत सारे language हैं, बहुत सारे language, इसका सब डिवीज़न है, फिर उस डिवीज़न का भी सब डिवीज़न है। हाँ। दूसरा है ऑस्ट्रोनेशियन, ऑस्ट्रोनेशियन language family, दूसरा है ऑस्ट्रोनेशियन language family. हाँ, जो इसके अंदर भी बहुत सारे languages हैं, बहुत सारे इसका सब पार्ट भी है। थर्ड है Niger Congo, Niger Congo language family, third Niger Congo language family. और फोर्थ है indo-european language family. ये वर्ल्ड में, वर्ल्ड में लगभग 46% जो स्पीकर है वो indo-european language family का language ही यूज़ करता है, बोलता है। वर्ल्ड का सबसे बड़ी language family है वो indo-european language family ही है। indo-european language family, इसी में बात करेंगे। इसी family में English, हम लोग की जो इंडिया की जितनी सारी language है वो सारा आ जाता है। indo-european language family कहने का मतलब है जो इंडो, जो इंडिया साइड में या जो साउथ और सेंटर एशिया है और यूरोप में जितने सारे language है सब इसी, इसी language family से बिलोंग करता है। नेक्स्ट है Afro Asian Asiatic language family, Asio Afro Asiatic language family. ये अफ्रीका और एशिया क्षेत्र में जो language बोली जाती है उसको एफ्रो एशियाटिक language family इसके अंडर में आता है सारा। नेक्स्ट है Dravidian language family. Dravidian language में ड्राविडियन language families कौन है? तो ये हमारे इंडिया में जो साउथ से जो साउथ पार्ट है, जैसे तमिलनाडु है, केरल हुए, हाँ, कर्नाटका साइड है, श्रीलंका है, उस वहाँ पे जो तमिल language बोली जाती है, हाँ, कन्नड़ language है, और साउथ साइड में जो भी है language वो इस language family से आया हुआ है, द्रविडियन language family से। नेक्स्ट है Tibetan language family, Tibetan language family. ये कुछ मेजर language families है। आज हम लोग बात करेंगे main Indo European language family का। Indo European language family, ये जो वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट language family है और इसी के अंदर में English, हिंदी, संस्कृत, हमारे इंडिया नॉर्थ सेंटर और ईस्ट इंडिया की जो language सब है ये indo-european language family से ही बिलोंग करता है। देखिए अब इसके अंदर में आठ main Indo European language family के अंदर में आठ एट मेन इसका सब पार्ट है, language family है। हाँ, जैसे अल्बेनियन एक इसका सब डिवीजन है, अल्बेनियन, अल्बेनियन language family है, इसके अंदर में भी बहुत सारे language है। हाँ, सेकेंड है Armenian language family, Armenian language family है। थर्ड है Balto Slavic language family, Balto Slavic language family. Fourth है Celtic language family, Celtic language family, हाँ सेल्टिक language family है। और फिफ्थ है, फिफ्थ है Germanic, Germanic language family, Germanic language family. और इसमें ही हम लोग आगे पढ़ेंगे, germanic language family में ही English आता है। और नेक्स्ट है Hellenic language family, Hellenic language family. और next Indo Iranian language family, Indo Iranian language family, Indo Iranian language family. और Indo Iranian language family next video में बात करेंगे कि इसी में हमारे इंडिया और ईरान साइड का जो भी language है इसी के अंदर में आता है, इंडो ईरानियन में, इसमें हिंदी संस्कृत आता है। और नेक्स्ट है italic, italic language family, next है इटालिक language family. ये मेन आठ language family है जो indo-european language family के अंदर में आता है, उसका सब डिवीजन है। हाँ, अब देखते हैं, अब इस language में हम लोग बात करेंगे आज germanic language family का। germanic language family जिसके अंडर में English आता है। हम्म, अब देखिए germanic language family, और ये germanic language family भी तीन, इसका तीन सब डिवीजन है, जिसमें तीन सब डिवीजन है। एक है नॉर्थ germanic, जो जर्मनी के नॉर्थ साइड में जो बोली जाने वाली language है वो नॉर्थ germanic family के अंडर में आता है। सेकेंड है west Germanic, west Germanic language family, हाँ। और लास्ट है east Germanic language family, east Germanic language family.
जो जर्मनी के नॉर्थ साइड में जो बोली जाती है language, इसके अंदर में बहुत सारे इसमें language हैं। ये है वेस्ट है, फिर ईस्ट germanic है, और वेस्ट वेस्ट में भी जो नॉर्थ वेस्ट में नॉर्थ सी germanic जो family है, नॉर्थ यानी जो जर्मनी के नॉर्थ सी साइड, जिसके बाद जो English चैनल है उसके बाद उस साइड में इंग्लैंड है, उस साइड की language family को बोला जाता है नॉर्थ सी language family. उसके अंडर में इसका सब पार्ट है Anglo Anglo Frisian Anglo Frisian language family, Anglo Anglo Frisian. अब थोड़ा कुछ याद कीजिए, एंग्लो एंग्लो फ्रीसियन जो एंग्लो जो था, एंग्लो सेक्शन जो आया था 449 ईस्वी में, जो जर्मनी से ब्रिटेन पे आक्रमण करके वहाँ उसको कब्जा किया था एंग्लो, तो उस सब की जो language थी वो उसी से जुड़ा हुआ, उससे रिलेटेड और फ्रीशियन language, एंग्लो की language, वो सब का एक, उस सब का डायलेक्ट, उस सब की जो आ, कुछ language का एसेंट्स है, लेटर्स है, कुछ सिमिलर था, तो इसलिए एक ग्रुप में आ गया एंग्लो फ्रीशियन language family. और इस एंग्लो फ्रीशियन language family का जो नेक्स्ट जो आ, इसका language आया वो old english, वो है old english. एंग्लो सेक्शन सब जो language का यूज़ किया वो 449 टू 1066, इस बीच पीरियड का जो language था वो सारा का सारा old english कहलाया। और इसी old english से जाकर के नेक्स्ट में आ गए english language, बाद में जाकर के English language डेवलप हुआ। किससे? old english से जाकर के English डेवलप हुआ। तो इस तरह से देख देखें कि कैसे कैसे English का किस किस language family से होते होते मेन एक English language पर आए। और एक थोड़ा ये देखते हैं कि ये English बना कैसे, ये language का नामकरण कैसे हुआ। तो सबसे पहले एंजल्स जो है, एंजल्स कहा जाता है, जो एंग्लो था उसी का एंग्लो एंग्लो था तो इंग्लैंड जो हम पढ़े हैं वो एंग्लो का रहने वाले जो जगह था उसको इंग्लैंड कहा। एंजल्स उस अपने आप को वो लोग वो जो language का यूज किया वो एंजल्स कहलाया, वो उस सब का language एंजल्स हुआ। हम्म और एंजल्स का मॉडिफाई करके बाद में उसका नाम एंजल से एंगल कर दिया। एंजल ए देखिए इसमें सारा चीज ठीक है, ए को ई में बदल दिया, एंगल को इंगल इंगल कर दिया, एंगल को इंगल कर दिया। और ये इंगल को फिर जाकर बाद में इसका फिर इसमें इंगल से English, English इस टाइप का E N G L I S C इस टाइप का English हुआ। और लगभग चौसर के टाइम में इसका अपना जो भी प्रेजेंट टाइम इसका जो फॉर्म है, जो रूप है, इसका नाम है, वो मेन नाम आया चौसर के लगभग टाइम में पूरा English, ये नाम लगभग चौसर के टाइम में आया English. इस तरह से इसका नाम पड़ा। तो अब देख सकते हैं, एक बार मैं पूरे दिखा देता हूँ। देखिए पूरे language family पूरे वर्ल्ड में लगभग 148 है, 148, जिसमें Indo European language family आता है, जो पूरे वर्ल्ड का सबसे लार्जेस्ट language family है। उसके अंदर में germanic आता है। हम्म, जर्मनी का भी तीन पार्ट है। germanic में West germanic language आता है। West germanic language family में नॉर्थ सीर germanic language family आता है। इसके अंदर में Anglo frisian language family है और Anglo frisian language family के अंदर में आता है old english आता है और old english से ही जाकर के लास्ट में ये English बना। और इस English का नामकरण कैसे हुआ जो नीचे मैं बता ही दिया। तो आज का वीडियो यहीं पे एंड करता हूँ।